नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे ममता कालिया जी की कहानी चोरी। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई Kahaniyan आपको अच्छी लगती हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए चोरी। रोज ही किसी न किसी घर की बाड़ ऊंची करवाई जाती, फिर बाड़ के ऊपर लोहे के त्रिशूल के आकार के कांटों की ग्रिल लगवाई जाती। देखते देखते घर की सारी हरियाली छिप जाती, उसकी जगह जेल जैसे सीखचे और छुरे जैसे सिरे दिखते। जिन घरों में चहार दीवारी ऊंची करने की गुंजाइश नहीं थी, उनमें सुरक्षा का दूसरा उपाय था। इलाके के 150 घरों के दोनों तरफ गली के बीचों बीच लोहे के जंगी फाटक लगा दिए गए थे। ये फाटक ठीक दस बजे बंद कर दिए जाते, सुबह छह बजे खोल दिए जाते। मोहल्ले का ख्याल था कि शरीफ लोग वापस आने में इससे ज़्यादा देर नहीं करते, वे इससे जल्दी उठना भी उचित नहीं समझते। वैसे चौकीदार को उनकी जगह शरारती लोगों का ज़्यादा इंतजार रहता, क्योंकि वे दस के बाद फाटक खुलवाने के दो या पांच रुपए उसके हाथ पर रख देते। इतने उपाय के बावजूद चोरी, डकैती और छिनैती का बोलबाला था। अगर आप अपना स्कूटर खड़ा कर लघु शंका जैसी संक्षिप्त कार्यवाही भी संपादित करते, आपका स्कूटर उड़ा लिया जाता। चारों ओर राम नाम की धूम मची थी, फिर भी राम राज कायम नहीं हुआ था। लोग अपने घर के सभी दरवाजों पर पक्के ताले ठोक कर सोते, पर सुबह उठकर पाते कि चोरों ने तालों को कोई तवज्जो न देकर सीधे चिटखनी ही काट डाली है। बचपन में पढ़ी Kahaniyan दिमाग में ताज़ा हो आती, जिनमें ऐसे चतुर चोरों का वर्णन होता कि आपकी आंख का काजल चुरा ले जाएं और आपको खबर न हो। चोर और पुलिस में छत्तीस का रिश्ता इस कदर था कि पुलिस चोर को पकड़ने में कम ही कामयाब होती। चोर हमेशा ज्यादा चुस्त, चालाक और चौकन्ना साबित होता। कई बार माल की औनी पौनी बरामदगी हो जाती, पर चोर के नाम का तब भी खुलासा न होता। फिर भी शहर में पुलिस थी, इसलिए सुरक्षा के लिए लोगों की गुहार थी। सुबह से शहर की हर सड़क पर गश्त लगाते, डंडा बजाते, ठेले वालों से हफ्ता वसूलते पुलिस के सिपाही खाकी वर्दी में नजर आते। जगह जगह थाने और चौकी बनी थी। लुटा हुआ आदमी सबसे पहले रपट लिखाने लपकता।
यही डॉक्टर उमंग सक्सेना ने करना चाहा। शहर के बाहरी रईस इलाके ड्रमंड रोड पर उसके पिता का बंगला था। एक हजार वर्ग मीटर के प्लॉट पर बना यह पुराने ढंग का स्थापत्य था, जिसमें चारों ओर चौड़ा बरामदा, हॉलनुमा कमरे, बड़े गुसल खाने और शीशेदार लंबे दरवाजे थे। उसके पिता बताते थे, पहले हमारे घर के सोलह दरवाजे बाहर की ओर खुलते थे। तेरी माँ बहुत थक जाती थी देखभाल करते, सो मैंने छह दरवाजे चिनवा दिए। अगर कभी बिजली चली जाती तो हम दोनों टॉर्च जलाकर देखते कि दरवाजों की ऊपर नीचे की चिटखनी लगी हुई है या नहीं। बंगले के अहाते में तीन कोठरियां सेवकों के लिए बनी थीं। बंगले के पिछवाड़े की खिड़कियां कभी खोली नहीं जाती थीं। वे बंद और जाम ही नहीं पड़ी थीं। उन पर धूल और जालों का सुरक्षा जाल भी तना था। सभी खिड़कियों में खड़े सीखचे जड़े थे। दिसंबर की एक ठुरठुराती रात जब कोहरा महुए की तरह टप टप चू रहा था और सब अपनी रजाई में दुबके सो रहे थे, सक्सेना भवन में चोर बाथरूम की खिड़की के सीखचे उखाड़कर घुस आए। वहां से बॉक्स रूम पहुंचकर उन्होंने बड़ी तसल्ली से सामान, जेवर और पैसा समेटा। घर में जहां जहां रुपया रखा जाता था सब पर उन्होंने हाथ साफ किया। अजीब बात यह कि उन्होंने भोजन कक्ष में मेज पर रखे न सिर्फ लड्डू खा लिए, वहां रखा हीटर भी चला दिया और जलता छोड़ गए। सुबह सक्सेना परिवार घर में हुई चोरी और सीना जोरी देख आवाक रह गया। उमंग ने पहली झुंझलाहट पिता पर निकाली। कितनी बार आपसे कहा पापा, यह पुरानी कोठी बेचकर फ्लैट खरीद लो, पर नहीं, मच्छर की तरह चिपके हैं आप इन लोना खाई दीवारों से। बबीता ने मुंह फुला लिया। आंसू आने से पहले उसने आंचल आंखों से लगा लिया और बोली, मेरी माँ के दिए चारों सेट चोर ले गए, मैं तो नंगी बुच्ची हो गई। सक्सेना साहब ने कभी गौर नहीं किया था बहू के पास कितने सेट गहने हैं और कहां से आए हैं। पत्नी की मृत्यु के बाद से सभी अलमारियों का जिम्मा बबीता का था। इतना इन्हें पता था कि बहू गहने बैंक के लॉकर में रखने के विरुद्ध थी। वह कहती, बाबूजी, यह पुराने जमाने के जेवरों के लिए हर साल लॉकर का किराया देना बेवकूफी होगी। आए दिन बाहर जाना पड़ता है, कहां तक बैंक भागूंगी। आज की कीमत के हिसाब से चोरी चार लाख की लिखवाई गई। यह भी तय किया कि जल्दी ही इस कोठी को बेचकर वे किसी सुरक्षित कॉलोनी में बड़ा सा फ्लैट ले लेंगे। पुलिस कुछ दिन सक्रिय रही, फिर निष्क्रिय होती गई। सक्सेना परिवार मन महसूस कर बैठ गया कि हर चोरी में यही होता आया है।
एक रात जब खाना खाने के बाद सक्सेना परिवार आज तक और स्टार न्यूज के बीच चैनल बदल बदल कर समाचार देख रहा था, घर की घंटी बजी। खिड़की से झांकने पर दो आदमी दिखे। डॉक्टर साहब से मिलना है, उन्होंने बताया। बड़े वाले या छोटे वाले? नौकर ने पूछा। दोनों से, आदमियों ने कहा। दरवाजा खोला गया। नौकर को निर्देश था कि वह हमेशा साथ में खड़ा रहा करे। वह आदेश का पालन कर रहा था, हालांकि उसकी नजर टीवी पर जमी थी। अजनबियों पर शक की नजर डाल बबीता भी अंदर के कमरे में चली गई। एक अजनबी ने कहा, डॉक्टर साहब, आपके घर चोरी हुई थी, उसका कुछ पता चला? उमंग ने सशंकित नजर प्रश्नकर्ता पर डाली। वह धुली मगर बगैर स्त्री की कमीज और पायजामा पहने हुए मझोले कद का शिक्षित आदमी नजर आता था। उसके साथ आया नौजवान बेपरवाह और निरुत्साही लग रहा था। तुम्हें किसने भेजा है? यहां तुम्हें क्या काम है? उमंग ने कहा। मैं अपराध मनोविज्ञान पर एएमयू में रिसर्च कर रहा हूं। कावल नगरों में दो दो महीने लगाकर पढ़ाई करने का इरादा है। यहां पिछले दो महीने की रपटें देखी तो उसमें आपका जिक्र मिला, पर मैं आपको नहीं जानता। यह कोई समय भी नहीं है आने का। ठीक है, मैं सुबह आ जाऊंगा। नमस्ते। उमंग उलझन में पड़ा उन दोनों को जाता देखता रहा। सुबह पिता से बात करके दोनों ने यह निष्कर्ष निकाला कि आज उस लड़के से एएमयू का शोध स्वीकृत पत्र देखा जाए। वह ठग भी हो सकता है, सक्सेना साहब बोले। ठग तो नहीं लग रहा था वह, उमंग ने कहा। सक्सेना साहब चिढ़ गए। आजकल कौन क्या हो सकता है, तुम क्या जानते हो? नाक कान गला देख लेते हो, इसका मतलब यह तो नहीं कि तुम आदमी के अंदर भी झांक लेते हो। अभी पिछले हफ्ते बत्रा साहब तहसील का मैदान पार कर रहे थे। दो लड़कों ने सामने आकर उन्हें प्रणाम किया और उनकी जेब में रखा पांच सौ का नोट निकाल लिया। वे ठग नहीं लगते थे, पर उन्होंने ठगी की। तब आप ही तय कीजिए पापा, उन लोगों से कैसे निपटा जाए। पुलिस को खबर करें। पुलिस ने पहले भी कुछ नहीं किया। अच्छा, मुझे बोलने दो, तुम साथ बैठ जाना। नौ बजे के करीब वह आदमी आया। आज वह ठीक से तैयार होकर आया था। उसे अकेले देखकर पिता पुत्र कुछ आश्वस्त हुए। उसके हाथ में फाइल थी। आते ही उसने फाइल खोलकर एएमयू का पंजीकरण पत्र और गाइड का निर्देश पत्र दिखाया। विद्यार्थी का नाम राशिद हुसैन था। सक्सेना साहब ने कहा, अपने विषय के लिए तुम्हें अपराधियों के पास जाना चाहिए, यहां क्या करने आए हो?
मैं उनके पास भी जाता हूँ। आपको यकीन नहीं होगा, पर हर बड़े शहर के आसपास ऐसे कई ठिकाने हैं जहां केवल चोर उचक्के रहते हैं। यहाँ भी बेशक शंकरगढ़, नैनी और पूरा मुफ्ती में ऐसी बस्तियां हैं जहां सब अपराधी रहते हैं। कोई किसी को बुरा नहीं समझता। उनके बच्चों से बाप का अता पता पूछो तो बच्चे कहते हैं, बापू काम पर गए हैं, सुबह आएंगे। आए दिन इन घरों में पुलिस का छापा पड़ता है, आदमी जेल में ठूंसे जाते हैं, सजा काटकर ये फिर उसी काम में लग जाते हैं। पूछो तो कहते हैं, हाँ पिछले दिनों जरा नैनी चले गए थे, अब काम पर लौट आए हैं। बबीता जो अब तक दूसरे कमरे से ये बातें सुन रही थी, हैरान थी कि यह मामूली सा छात्र चोरों के बारे में इतना कुछ जानता है। राशिद हुसैन ने कहा, आपके पास एक खास मकसद से आया था। क्या आपके पर्स से आपका कार्ड वगैरह भी चोरी हुआ था? उमंग ने कहा, हाँ, मेरे दो क्रेडिट कार्ड गायब हैं। क्यों? राशिद हुसैन ने जेब से कई कार्ड निकालकर मेज पर रखे। शनिवार को शंकरगढ़ में एक आदमी ने ये निकाल कर दिए मुझे। कह रहा था, चोरी के धंधे में कुछ नहीं रखा है, लोगों के खीसे में पैसा होता ही नहीं है, सब प्लास्टिक मनी रखते हैं। उनमें एक कार्ड उमंग सक्सेना का था। एक कार्ड के नाम और फोटो की जगह कैंची से काटा हुआ था। वैसे उमंग अपने बैंक को सूचित कर अपना कोड नंबर रुकवा चुका था। सक्सेना साहब बोले, आप पुलिस को यह सब बताइए, इससे चोरों को पकड़ने में मदद मिलेगी। राशिद ने कहा, पुलिस की दिलचस्पी चोर पकड़ने से ज्यादा हिस्सा वसूलने में होती है। आधी से ज्यादा चोरियों में पुलिस की मिली भगत होती है। इन सब बातों से हमें क्या मतलब? हम तो इतना जानते हैं कि हमारे यहाँ की चोरी का अभी तक खुलासा नहीं हुआ। आप यह क्रेडिट कार्ड लाए हैं, इसका सीधा मतलब है आप हमारे चोर तक पहुंच गए और पुलिस नहीं पहुंची। बताइए। पुलिस भी पहुंची, इसीलिए मैं यहां आया हूं। पुलिस ने शंकरगढ़ में दबिश देकर इन लोगों को पकड़ा। थाने में उन्हें इतना मारा कि उन्होंने जुर्म कबूल कर लिया। और हमारे माल का क्या हुआ? बबीता ने तेज आवाज में कहा। यही मैं अर्ज कर रहा था। उन दोनों की बीवियां रो रही थीं कि चोरी में पचास हजार का भी माल नहीं निकला और आपने चार लाख की रपट लिखा दी। झूठ, बिल्कुल झूठ। बबीता भड़क गई। चार तो मेरे ही सेठ थे। देखिए, जितनी अब तक मैंने खोजबीन की है मैं बता रहा हूं, डिटेल नहीं बता सकूंगा। हाँ, शाम को मैं उस आदमी के भाई को साथ लाया था, उसी ने आपका पता ठिकाना बताया। आप चोर के साथ आए थे? बबीता चीखी। नहीं मैडम, उसके भाई के साथ। वह आदमी तो पुलिस की गिरफ्त में है। हमसे क्या चाहते हैं आप? उमंग ने तंग आकर पूछा। राशिद ने कहा, उसकी फैमिली का कहना है कि आप केस वापस ले लें तो हमें बिल्कुल बेवकूफ समझते हैं आप। सक्सेना साहब उठ खड़े हुए। राशिद हुसैन फाइल समेटकर चलने को हुआ, फिर जरा ठिठका। मैं तो महज उन लोगों की गुजारिश आप तक लाया था। उसके भाई का कहना है कि गहने सिर्फ अठारह हजार में बिके, नकद मुश्किल से बाईसेक निकला था। आप अपना चालीस हजार ले लें और बराए मेहरबानी केस वापस ले लें। पर वह तो पुलिस के चंगुल में आ चुका, यह नहीं तो कोई और जुर्म उस पर चिपका देगी वह, सक्सेना ने कहा। वैसे उनका दिमाग तेजी से हिसाब में लगा था। जब उन्होंने पुलिस को बताया था कि करीब चालीस हजार का नुकसान हुआ है, पुलिस ने ही उन्हें सुझाया था कि वे केस को वजनदार बनाने के लिए नुकसान ज्यादा का दिखाएं। देखिए, हर चोरी में पुलिस का आधम आध का हिस्सा होता है। अब पुलिस बदरू को मार रही है और दो लाख भी मांग रही है। परिवार हक्का बक्का राशिद हुसैन की तरफ देख रहा था। जाते जाते राशिद ने कहा, मैं शाम को आऊंगा, तब तक आप सोच लें। वैसे मुझे इस सब से कोई मतलब नहीं है, मेरी रिसर्च तो अपनी जगह है। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।